तो आज इस वीडियो में हम देखने वाल है प्राइमरी सोर्स ऑफ वेरिफिकेशन मतलब जी बी एस जिसको डेटा फ्लो भी कहा जाता है जो सिर्फ खतर के लिए है यह प्रोसिजर जो है अंडर क्यू सी एच पी के अंडर होता है जिसको अभी डी एच पी बोलता है मतलब डि हेल्थ केर प्रोफेशनल्स अभी नया नाम दिया है इसको तो इसके अंदर जो है हमारे जो डॉक्यूमेंट्स ओरिजनल डॉक्यूमेंट्स जो भी प्रोफेशनल डॉक्यूमेंट्स है उसका जो वेरिफिकेशन यहां पर किया जाता है जब भी कोई एंप्लॉई procedure होता है कि उसने अपने document जो है वो verify कराना ज़रूरी होता है तो इसके लिए जो है हमें कुछ documents की जरूरत है जिसको हम soft copy में convert करा लेंगे वो है पहले passport है उसके बाद अगर आपका name change का कोई यह है certificate है तो वो attach कराएंगे मतलब उसको soft copy बनाएंगे उसके बाद हमारा educational certificate आएगा जैसे कि diploma certificate हो गया G&M अगर रहेगा तो B.A.C रहेगा तो अगर उसका degree certificate है या कोई और technician का कोई course है फिजियो तेरपी का course है तो इसके लिए जो है हमें degree certificate की जरूरत है उसके बाद में professional licenses मतलब जो है हमारा Indian government के अंडर कोई भी licensing authority रहेगा जैसे महाराश्टा nursing, केरला nursing ये council के certificates की soft copy जरूरत है उसके बाद जो है work experience चाहिए जो last हमारा work experience है या कोई भी still working certificate है तो वो भी चाहिए उसके बाद जो है good standing certificate good standing certificate मतलब आपका जो licensing authority है वहाँ से आपको जो है good standing certificate मिल जाएगा तो ये जो मैं आपको बताया ये documents की requirement है www.gbsqchp.com इस पे register करना होगा उसके बाद उसके अंदर form जो है fill up करने के बाद जिसको जो आपको मैं documents बताया हूँ उसको upload करना होगा उसके बाद आपको fees पे करनी होगी fees जो है आपको credit card से ही पे करनी होगी और submit करना होगा application तो ये जो procedure है ये आप offline भी करा सकते हो offline के लिए जो है आपको मैं address description box में दे दूँगा और जो है extra 50 qatar real इसको extra charge लगता है अगर आप physically करते हो तो लगबख 1000 रुपी का फरक आता है उसके बाद जो है application करने के बाद आपको जो है email पे registered जो आपका email है उसके आपको उसका जो है receipt मिल जाएंगी उसके बाद जो है आप उसके अंदर अगर form fill up करते हो form fill up करने के बाद payment होने के बाद आपको अगर track करना है आपका जो primary source of verification तो आप वहां से track कर सकते हो अगर आपको किसी भी वक्त यह आपको stop करना है तो आप यह procedure stop भी कर सकते हो और आपको अगर appeal करना हो तो यह appeal भी कर सकते हो तो इसके लिए जो है withdrawal का जो request है मतलब वापिस लेने का form वापिस लेने का यह two working days के अंदर आपको मतलब जब आप form submit करते हो उसके बाद two working days में वह आपको refund हो जाएगा बट उसके अंदर जो है आपको bank charges refund नहीं कराएंगे उसके बाद जो है appeal का मैं आपको बताया appeal के लिए कोई भी extra charges नहीं लगेगा अगर report में changes होते है तो हम देखेंगे जब duration कितना लगता है approximately इसको जो है 20 दिन का duration लगता है उसके बाद मतलब जब आप form submit करते हो तो उसके 20 दिन के अंदर आपका हो जाएगा यह मतलब verification जो है हो जाएगा और इसके लिए जो है आपका जो main आपको जो document है वो passport ही है मतलब passport के identification से ही आपका verification हो जाएगा तो बाकी जो details है मैं आपको description box में दे दूँगा जस थोड़ा read कर ले और उनकी website पे भी पूरे details दिया गया है वो भी आप check कर ले इसके लिए जो fees का मैं आपको अभी तक mention नहीं किया तो फीज का जो physician और इंटनेंट उसके लिए thousand कदरी रियल है उसके बाद जो है हमारा नर्सेस और फार्मासिस्ट उसके लिए 800 कदरी रियल है उसके बाद जो है nurse educator के लिए thousand कदरी रियल clinical nurse के लिए thousand तो यह था पूरा Gulf Bridge Services का information और QCHP के अंडर है यह उमेद है कि वीडियो आपको समझ आया समझ आया तो प्लीज लाइक कर देना और एक रिक्वेस्ट चैनल को अब भी तक किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर देना यह वीडियो आपके ज लेना मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन बाई बाई